समस्कार बहुत स्वागए डिडी किसान देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ रादिका चोधरी दिली से हर्याना पहुच चुके हैं और हर्याना के धोलू गाउ में आज इस गाउ में बात करेंगे पीम किसान सम्मान निधी योजना की यूँ तो सरकार की के योजना हैं कहते हैं कि सबसे खास और सबसे महतपुन या सबसे सक्सेसफूल योजनाओं में से एक योजना है वो है पीम किसान सम्मान निधी योजना चलिए यहां के किसानों से चर्चा करते हैं क्या वो इस सम्मान से लाबानवित हो रहे हैं क्योंकि अभी अभी बज़ट आया है और किसानों की कितनी उम्मीदे रही हैं, कितनी उम्मीदों पर खरी उत्री है सरकार, तमाम बाते होगी इस चर्चा के माध्यम से, चंद कदमों की दूरी है, आप भी हमारे इस चर्चा का हिस्सा पर लिए. तो चोपाल चर्चा के लिए धोलू गाव में मैं पहुच गई हूँ, ये गाव है हरियाना का, एक बार जोरदार से तालिया भाई अपने आपके लिए, बहाद स्वागत और इनी तालियों के साथ बात करेंगे, पियम किसान सम्मान निधी योजना की, एक ऐसी योजना है जो घर-घर पहुच रही है, और एक ऐसा सम्मान जो सीधे लोगों के खातों में, सीधे लोगों के घरों तक पहुच रहे है, अब देखिए, ये सम्मान हमारे किसान भाईयों को मिल रहा है, भी अभी वज़ट आया है, तवाम यहां पर अन्य दाता बेटेवे हैं, कितनी उम् अच्छा इसी गाम से विलेओं करता हूं, दोलु से, अच्छा दोलु गाम से, मैंने देखा आपका दोलु गाम जो है, काफी बड़ा गाम है, और अगर मैं पूछू, दो हजार रुपे, जानते हैं ये आते गली आते हैं, आते हैं जी किसान ने दीके, पर ये किसानों के लेवल में कम उतरते हैं खरें, दोजार रुपे से इतना वो ने होता, मतले एक खात का जो डियेपी का कटा है, वो ही आता है इससे, तो ये मोदी जी से रिक्वेस्ट है कि आप इसको बढ़ा के कुछ से मतल करें जादा है, कम से कम ये पांच जार रुपे ये दसार रुप इसके लिए इनका दन्यवाद है, और आपके डिडी चैनल का यहां गाम में पहुंचने पर दन्यवाद है, ठीक है, बेट जाएए, बहुत दन्यवाद जी, जी, आप खड़े हो ये भाई, क्या नाम है आपका, नमस्कार मेडम जी, मेरा नाम सतवीर सर्मा है, सतवीर जी सम किसानों के घर आने से काफी मदद है, खातबीज हो जाता है, और एक ऐसा समान, जो सीधे, इंके खात में, आ रहा है? जी मेडम जी बिलकुल आ रहा है और ये सरकार की बहुत अच्छी पहल है जो इन्होंने किसानों के मान सम्मान के लिए कुछ कदम बढ़ाया है और देरे देरे आगे बढ़ता रहे है